अभीरा के साथ संजय ने चली अपनी चाल, अभीरा को नौकरी मिलते मिलते रह गई। चलिए दोस्तों बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो अभीरा नौकरी के लिए इंटरव्यू देने जाती है। सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा होता है, इंटरव्यूअर काफ़ी खुश होता है अभीरा से और तभी अरमान की नज़र अभीरा पर पड़ती है। अरमान वहां आता है, वो दूर से अभीरा को देखता है और मन ही मन में सोचता है कि इसका मतलब अभीरा झूठ कह रही थी कि उसकी ज़िंदगी बहुत अच्छी चल रही है और असलियत में ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर अरमान उस इंटरव्यूअर को इशारा करता है और उसको कहता है कि ये बहुत टैलेंटेड लड़की है, इसका ध्यान रखना। लेकिन तभी इंटरव्यूअर अंदर जाता है और अभीरा को नौकरी देने से इनकार कर देता है। अभीरा शॉक रह जाती है कि आखिरकार ऐसा क्या हुआ, अभी तक तो सब कुछ ठीक चल रहा था। तभी जब अभीरा बाहर निकलती है तो उसकी नज़र अरमान पर पड़ती है जो कि एक फ़ोन कॉल पर होता है। अभीरा के मन में आता है कि कहीं इसके पीछे अरमान तो नहीं, लेकिन फिर अभीरा को याद आता है कि अरमान तो दिल से चाहता था कि अभीरा कुछ बने, इसके लिए उसने घर वालों से लड़ाई भी की है। अभीरा कुछ बन पाए इसके लिए अरमान ने भी बहुत सारी चीज़ें सही है। लेकिन तभी अभीरा की नज़र संजय पर पड़ती है और अभीरा को ये समझने में देर नहीं लगती कि इस पूरी साजिश के पीछे आखिरकार किसका हाथ है और अभीरा संजय को खूब खरी खोटी सुनाती भी है। आप सभी को क्या कुछ है कहना दोस्तों, और कितने पसंद आ रहे हैं Yeh Rishta Kya Kehlata Hai के एपिसोड्स, कमेंट सेक्शन में बताइए ज़रूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।